Hello kids, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि घड़ी में टाइम को कैसे देखा जाता है। देखिए, हम लोग सबसे पहले घड़ी में टाइम को देखने के लिए सीखेंगे। इसके बाद हम लोग सीखेंगे कि ए एम और पी एम क्या होता है। देखिए, जब भी आप घड़ी में टाइम को देखते हैं तो सबसे पहले आपको सुइयों को समझना होगा। देखिए, कोई भी घड़ी में तीन तरह के सुई होते हैं। देखिए, जो सबसे छोटा वाला सुई होगा वह होता है घंटा का सुई, और देखिए जो सबसे बड़ा वाला सुई होता है वह होता है मिनट का सुई, और देखिए मिनट से छोटा वह होता है सेकंड का सुई। देखिए, घड़ी में जो सुई जल्दी जल्दी चलता है वह जो सुई होता है वह होता है सेकंड का। और जब भी आप टाइम को देखते हैं तो आपको हमेशा याद रखना है कि सेकेंड वाले सुई को नहीं देखना है। जब भी आप टाइम को बताते हैं तो आपको घंटा का सुई को देखना होगा और मिनट का सुई को देखना होगा। देखिए, हम लोग सबसे पहले समझेंगे कि यह जो घंटा का सुई है यह किस तरह से काम करता है। देखिए, जब भी घंटा का सुई अगर मान लीजिए कि एक पर आ गया, अगर एक के सामने होगा तो समय जो हो रहा होगा एक बजेगा। अगर यही घंटा का सुई अगर मान लीजिए कि दो के सामने है तो टाइम जो हो रहा होगा वह दो बज रहा होगा। अगर देखिए यही घंटा का सुई अगर मान लीजिए सात के सामने आ गया तो समय जो होगा वह सात बजेगा। यानी देखिए घंटा का सुई जितना संख्या पर जाएगा टाइम उतना ही हो जाता है। अगर यह छोटा वाला सुई अगर दस के सामने आ गया तो टाइम जो होगा वह दस बज जाएगा। आपको हमेशा याद रखना है कि छोटा वाला सुई जो संख्या पर चल जाएगा टाइम देखिए उतना ही हो जाता है। अब हम लोग समझेंगे कि मिनट का सुई जो है यह किस तरह से काम करता है। देखिए, मिनट का सुई को समझने के लिए आपको पाँच का पहाड़ा याद होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि यह जो मिनट का सुई है अगर एक के सामने आ गया तो आपको पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ना है, यानी पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ने पर यह होगा पाँच। यानी देखिए मिनट का सुई अगर एक पर आ गया तो वह होगा पाँच मिनट। अगर देखिए यही मिनट का सुई अगर दो के सामने आ गया तो हम लोग पाँच का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे। पाँच का पहाड़ा दो बार पढ़ने पर यह होगा दस। यानी अगर यह मिनट का सुई अगर दो के सामने होगा तो दस मिनट होगा।
अगर देखिए यही मिनट का सुई अगर मान लीजिए पाँच के ऊपर आ गया, यानी पाँच के सामने आ गया, तो कितना मिनट होगा? तो हम लोग पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़ेंगे। पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़ने पर यह होगा पच्चीस। यानी अगर यह मिनट का सुई पाँच के सामने आ गया तो वह होगा पच्चीस मिनट। तो आप अच्छे तरह से घंटा का सुई और मिनट का सुई को समझ गए होंगे। आपको देखिए सेकेंड का सुई को नहीं देखना है। अब देखिए हम लोग यहाँ पर इस घड़ी में एक टाइम को दर्शा रहे हैं। जैसे देखिए छोटा वाला सुई जो है वह दो के सामने है और देखिए यह जो बड़ा वाला सुई है यह आठ के सामने है। तो आपको बताना है कि टाइम कितना होगा। तो देखिए आप सबसे पहले समझेंगे कि यह दोनों सुई में से घंटा का सुई कौन है। तो देखिए जो छोटा वाला सुई होता है यह घंटा का सुई होता है और देखिए घंटा का सुई जो है यह दो पर है। देखिए यह सुई का नियम होता है कि जितना पर जाएगा उतना ही बच जाएगा। यानी देखिए यह दो के ऊपर है तो टाइम जो हो रहा होगा वह दो बज रहा होगा। अब हम लोग देखेंगे कि कितना मिनट हो रहा है। तो देखिए मिनट का सुई को समझने के लिए आपको पाँच का पहाड़ा पता होना चाहिए। देखिए मिनट का जो सुई है वह आठ के सामने है। तो देखिए हम लोग पाँच का पहाड़ा आठ बार पढ़ेंगे। पाँच का पहाड़ा आठ बार पढ़ने पर यह होगा चालीस। यानी देखिए यह जो टाइम है यह दो बज कर के चालीस मिनट हो रहा है। देखिए इस तरीक़ा से आप घड़ी में टाइम को देख सकते हैं। अब देखिए हम लोग समझेंगे कि ए एम क्या होता है और पी एम क्या होता है। देखिए घड़ी में जो होता है वह एक से लेकर के बारह तक होता है और देखिए एक दिन और रात में चौबीस घंटा होता है। कोई भी समय जो होता है, जैसे देखिए दो बज कर के चालीस मिनट, तो चौबीस घंटा में दो बार आता है। जैसे देखिए एक बार जो आएगा दो बज कर के चालीस मिनट, यह आएगा भोर वाला टाइम। और देखिए यही टाइम दोपहर का भी आएगा, यानी दोपहर में भी जो होता है वह दो बज कर के चालीस मिनट होता है। तो देखिए इसको जानने के लिए आपको ए एम और पी एम को समझना होगा। जैसे मान लीजिए कि आपके सर जो हैं वह ट्यूशन पढ़ाते हैं और टाइम बोल दिए कि आपको छः बजे आना है, तो आप सुबह जाइएगा या फिर शाम को। तो देखिए इसी चीज़ को पता करने के लिए आपको ए एम और पी एम को जानना होगा।
देखिए एएम जो होता है वह होता है रात बारह बजे से लेकर के दिन बारह बजे तक। यानी देखिए जो सुबह में समय होता है, सुबह का छः बजे, सात बजे, आठ बजे, ये सब जो भी टाइम होगा यह होता है एएम। और देखिए पीएम होता है दिन बारह बजे से लेकर रात के बारह बजे तक जो भी टाइम होगा वह होता है पीएम। जैसे देखिए रात का सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, ये सब जो भी टाइम है यह होता है पीएम। यहाँ पर देखिए यह जो टाइम है इसमें एएम भी नहीं है और पीएम भी नहीं है, तो इसको आप नहीं बता सकते हैं कि यह सुबह का टाइम है या फिर शाम का टाइम। अगर देखिए इसमें एएम लग जाएगा तो आपको कहना है कि यह जो छः बजे है यह सुबह का टाइम है। जैसे मान लीजिए आपसे कोई व्यक्ति पूछ दे कि एक बजे पीएम है तो यह जो टाइम है यह कब आएगा, तो देखिए पीएम का मतलब होता है कि दिन बारह बजे से लेकर के रात बारह बजे तक। यानी देखिए एक बजे पीएम जो है यह दोपहर का टाइम है। अगर देखिए यहाँ पर अगर चार बजे एएम लिखा हुआ है तो आपको समझना है कि एएम का मतलब होता है सुबह वाला टाइम। यानी देखिए यह जो चार बजे है यह भोर वाला टाइम है। तो देखिए इस तरह से आप एएम और पीएम को भी समझ सकते हैं। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि घड़ी में टाइम को कैसे देखा जाता है।